हे गाईज वेलकम बैक आवर चैनल सक्खी कॉर्नर आज इस वीडियो में हम बात करेंगे आप इसकिन के कलर को कैसे लाइट कर सकते हैं अगर आपके सकिन संटैन से आप परिशान हो तो उसे आप कैसे असानी से हटा सकते हैं और आपकी सकिन का कलर अगर पहले से डार्क हुआ जा रहा है तो उसे भी आप सही कर सकते हैं इस लेप से चलिए बनाते हैं इसके लिए मैंने एक बाउल में हल्दी ली है यह और गैनिक हल्दी है हल्दी है और यहां पर मैंने आधा चूमच दिया है सहद और इसमें लेंगे आधा निबू का रस, इनको हम अच्छे से मिक्स करके अपने चेहरे पे या अपने पूरी बाडी पे भी लगा सकते हो, अगर आपके पूरी बाडी थोड़ा डार्क होने लगें, इन गर्मियों में तो सबकी बाडी थोड़ा डार्क हो जाती है, तो आप यह ट्राइ कर सकते हैं, और यह बहुत इफेक्टिव है, इसे आप अपने बाडी पे लगाएं, फेस पे लगाएं, और फिर पंदर मिनट छोड़ दें, उसके बाद आप शावर ले ले, आपको इसका असर दो दिन में ही दिखने लगता है, या आपके स्कीन को लाइट करन के पास अगर नहीं है, तो आप कोई भी कोकनट ओल यूज नहीं करिएगा बॉड़ी पे, वर्जिन ही लीजिएगा, वो सही रहता है, और इसमें मैंने लाया है गुलाब चल, दो चमच करी मैंने इसमें गुलाब चल मिलाया था, और फिर यहां पे मैंने लिया है, यह मैं पेश्ट बना के रखती हूँ, मसूर की दाल और ओर्ट्स का, वो मैंने लिया है, और इस पाउडर में मैंने हल्दी मिलाया है, और इन सारी चीजों को अच्छे से मिला के हमें एक पेश्ट बना लेना है, ज़्यादा थिक ना बनाईएगा, क्योंकि अपलाई करने में इसे मैं बना के रख देती हूँ, फिर जब भी उस करना होता है, तो इजी रहता है, इसे आप अपनी पूरी बॉड़ी पे अपलाई करें, और बीस मिनट तक आप रखें और उसके बाद शावर ले ले, इससे भी आपकी स्किन का कलर लाइट होगा, और अगर आपके फेस पिमपल के दाग हैं, तो भी यह बहुत ही एफेक्टिव है, उसमें भी यह आपकी बहुत ही ज़्यादा है आपकी स्किन को लाइट करने में, तो आप इस फेस पैक को बहुत ही इसली घर में बना सकते हो, यह घर की जीजों से बना है, और यह आपको बहुत ही अच्छा रि करिएगा, थैंक यू फर वाचिंग दिस वीडियो,